नमस्कार इस पाठ में हम लोग इस वीडियो में प्रश्णुत्तर करेंगे जो परिक्षा के point of view से बहुत ही important है और आपको उसकी आवेशक्ता है तो आंदोलन के नित्रुत्यों के संबंधे में जय परकास नरायन के क्या विचार थे आंदोलन का नित्रुत्यों की सर्थ पर स्विकार करते हैं तो ये पाठ इसका ध्यान हम लोग कर चुके हैं तो जो नहीं पर हैं वो मेरे प्लेलिस्ट को सर्च करें मेरे फोटो को टच करे उसके बाद प्ले लिस्ट आएगा प्ले लिस्ट में चैप्टर अपना खोजिए अपने क्लास का नाम खोजिए और आपको मिल लगा चैप्टर प्रहया हुआ है आज हम लोग कोश्चन अंसर करने बाले हैं इसका तो पहला प्रस्ण यही है कि अंदोरन के नित्रतों में नित प्रकाश ट्रायन का कहना है कि वे सलाह सबकी लेंगे सबकी बात सुनेंगे चात्रों की बात भी सुनेंगे जितना भी समय होगा उनके पास उस सबसे बहस करेंगे समझेंगे और अधिक से अधिक बात करेंगे बात पर जोड़ देंगे और बात यह भी है कि स्विकार कि सब की बात जन संघर समितियों को भी फैसला उनका होगा उसको मानना पड़ेगा जन संघर समितियां जो बनेंगी उनको भी उनका फैसला मानना पड़ेगा और तब जा करके वो इस फैसले को मानना होगा और इसके बाद क्या होगा कि जब प्रकास नारायन नत्रत को स्विक उनका कहना है कि क्रांती सफल तभी होगी जब नित्रत्य की बात को पूड़े का पूड़ा कोई फॉलो करे उसकी बात को आचरण में लागू करे इसलिए बहस मुहापसा सबसे करेंगे राय सबसे लेंगे सबकी बात सुनेंगे और अन्त में जब निर्णय हो जाएगा तुस निर्णय निकाल पाएंगे उस अंदुलन का नतीजा निकल पाएगा नहीं तो अंदुलन भी खड़ जाएगा तो इसलिए वो बोले कि जब तक सभी उनकी बात को स्विकार नहीं करेंगे तब तक वे नित्रत्य स्विकार नहीं करेंगे ठीक है दूसरा प्रस्ण है जै प् प्रवास का परिचे दें। इसावधी की कौन सी बातें आपको प्रभावित करती हैं। तो जब प्रकास नायन का कहना है कि 1921 इश्वी की जन्वरी महीने में पटना कॉलेज से वे I.S.C. के छातर थे। उसी समय वे गांधी जी के असहयोग आंदोलन से प्रभावित हुए औ असहयोग के करीब 10 वर्स हीरो जीवन बिता था और असहयोग अंदोलन के हीरो के रूप में वे जीवन बिताये थे बात उन्होंने क्या किया? कि वे फूल देव सहाय वर्मा के पास बेज़ दिया गया पढ़ने के लिए और प्रयोगषाला में कुछ करने और सीखने के उन्होंने हिंदु विश्विद्याले में दाखिला इसलिए लिया, विश्विद्याले को सरकारी मदद मिलती थी, बिहार विद्यापीट से परिक्षा पास की, बच्पन में स्वामी सत्य देव के भासन से प्रभावित होकर अमेरिका गए, ऐसे में कोई धनी घड का, इनका क भाग में काम करते थे वे, तो इनके मन में पढ़ने की बहुत इच्छा थी, इसलिए अमेरिका गए, वहां मजूरी करके पढ़ा जा सकता था, इसलिए वे अमेरिका गए, अमेरिका के बगानों में जा प्रकास जी ने काम किया, करखानों में काम किया, लोहे के करखानों मे जहां जानवर मारे जाते थे उन कारखानों में काम किये वे जब वे इनवर्सिटी में पढ़ते ही थे तब भी छुटियों में काम कर इतना कमाना पढ़ता था कि दो-चार विद्यार्थी सस्ते में खापी लेते थे एक कोठरी में कई आद्बी रहते थे एक कोठरी में कई लोगों को रहना होता था और एक घंटा रेश्टरों में होटल में बरतंद होए विटर का काम किये बराबर दो-तीन वर्ड़सों तक दो-तीन लड़के एक ही रजाई में सुते थे जब बी-ए पास कर गए तो स्कॉलर्शिप मिल गई तीन महीने के बाद असिस्टेंट हो गए डिपार्टमेंट के ट्यूटोरियल क्लास लेने लगे इस तरह अमेरिका में इनका प्रवास संगर्सों से भड़ा हुआ था और इसी तरह उनका उनकी पढ़ाई वहां हुई जय प्रकास नरायन कम्मुनिस्ट पार्टी में क्यों शामिल नहीं हुए ये कम्मुनिस्ट विचारधारा से प्रभावित थे लेकिन कम्मुनिस्ट पार्टी में शामिल नहीं हुए तो क्यों नहीं हुए यह सवाल है तो जय प्रकास नारायन लेनिन को बहुत बड़ा निता मानते थे। उनका कहना था कि लेनिन का ये भी कहना था कि जहां अंदुलन हुड़ा है वहाँ जो सबसे सक्षम दल है या तबका है, मोर्चा है उसका साथ देना चाहिए। बहले ही उसके लिए सिध्यानतों को भी थोड़ा छोड़ना पड़े तो वो मानते थे लेनिन कि बुर्जुवा कलास के खिलाप ही नित्रित होगा लेकिन बुर्जुवा भी अगर नित्रित कर रहा है उसका कोई गूट और अगर हमारी पार्टी से मजबूत है तो उसे भी सम मर्थन दिया जा सकता है तो उस समय कॉंग्रेस पार्टी देश में सबसे मजबूत स्थिती में थी आंदोलन के लिए तो कॉम्मोनिस्ट पार्टी में शामिल होने का कोई मतलब नहीं था इसलिए कॉम्मोनिस्ट विचारधारा से प्रभावित होकर भी वेज अप्रकास्ट नारायन कॉम्मोनिस्ट पार्टी में शामिल नहीं हुए क्योंकि यहाँ पर कॉंग्रेस पार्टी मुख्य रूप से आंदोलन कारी पार्टी थी और सबसे फ्राउंट पर थी तो जब एक पार्टी आगे मुर्चा संभाले हुए है तो दूसरी पार्टी बनने का कोई जब नहीं था यहीं सोचकर जया प्रकास नाडाएन कम्मोनिस पार्टी में शामिल नहीं हुए अगर कोई इसको व्याख्या करना है आपको तो व्याख्या करने में आपको पुड़ा पाथ का नाम देना होता है जैसे प्रस्तुत पात प्रस्तुत पंक्तियां डेमोक्रेसी संपूर्ण क्रांती पार्ट से ली गई हैं जिसके लेखक जय प्रकास नरायन हैं इसमें उन्होंने ये बताया है कि डेमोक्रेसी का दुश्मन कौन है तो जो लोग शांती पूर्ण जुलूस निकालते हैं अपनी मांग रखते हैं शांत तंत्रिक हैं लेकिन जो लोग ऐसे अंदोलों को दबाने के लिए लाठी चलाते हैं, गोलिया चलाते हैं वे लोग डेमोकरेटिक नहीं हैं तो कॉंग्रेसी सरकार उस समय जो बिहार में थी उसके खिलाफ जो अंदोलन किया जा रहा था उस पर सरकार लाठियां चला रही थी, गिरुपतारियां कर रही थी तो जब प्रकास टारान के कहने का मनतव ये है कि सरकार की नितियां डिमोक्रेटिक नहीं थी और जो अंदोलन काड़ी रोग थे वे डिमोक्रेटिक थे क्योंकि शांतिपूर्ण तरीके से अंदोलन करने का अपनी विचारों को प्रस्तूत करने का अधिकार सबको है और यह डिमोक्रेसी है व्यक्ति से नहीं हमें तो नीतियों से जगड़ा है सिध्यांतों से जगड़ा है काड़ियों से जगड़ा है इस पंक्ति का मतलब यह है यह पंक्ति भी संपुर्ण क्रांती नामक पाठ लिखक जया प्रकास नरायम से उद्रित है इस पंक्ति में भी लिखक का कहना है कि कोई व्यक्ति जगड़ा का कारण नहीं होता है बलकि इनके मत्वेद हो सकते थे वैचारीक अस्तरपड लेकिन सिध्यानत के अस्तरपड ही जगड़े वो थे कोई व्यक्तिगत जगड़ा नहीं था व्यक्तिगत तोर पड़ इन नेताओं से जर प्रकास नारयन का संबंद अच्छा था हाँ सिध्यानतिक अस्तरपड मत्वेद थे इसलिए यह पंक्ति कहने की आवशक्ता पड़ी है कि व्यक्तियों से कोई जगड़ा नहीं था व्यक्ति से नहीं बलकि नीतियों से जगड़ा था नीतियों में दोनों में अंतर था इंद्रागांधी या जा प्रकास नारयन में या जा वाहड़लाल नहरू में या जा प्र अंदोलन था समाजिक मुद्दों पड़िलर रहे थे कोई व्यक्तिगत या निदी जगडा नहीं था बापू और नेहरू की किस विश्यस्ता का उलेख जेपी ने अपने भाषण में किया है बापू और नेहरू में बहुत सारी विश्यस्ताइं हैं जिनका जेपी ने अपने और यह बहुत साहस की बात थी कि बापू के सामने महत्मगांधी के सामने कुछ कहें कि हमें मंजूर नहीं है और वो कोह पाएं तो यह साहस की बात थी जब प्रकास मुर्ण ऐसा कोड़ पाते थे वे कोह पाते थे कभी-कभी कि वे बापू के उस बात से सहमत नहीं है और ब पुलाकर आपस में शांती पुरुवक बैठ कर प्रेम से समझाते थे। ये भी कहते हैं कि जवाहरलाल नहरू उन्हें बहुत मानते थे। प्रष्टाचार की जवाड क्या है? क्या आप जेपी से सहमत हैं? इसे दूर करने के लिए क्या सुझाओ देंगे? भष्टाचार की जवाड सरकार की गलत नीतिया हैं। चुनाओं में सरकार में सामिद होने के लिए पार्टियां बड़े बड़े पुझी पतियों से चंदा लेती हैं। चंदा लेने के कारण वे मजबूर होती हैं उनके स्वार्थ को साधने के लिए। और इस प्रकार से वे सुतंद्र रूप से कारण नहीं कर पाती हैं। हर प्रकार के अन्याय के नीचे जनता दवी रहती हैं। शिक्षा संस्थाएं भरष्ट हो रही हैं, नस्थ हो रही हैं। हमारे नोजवानों का भविश अंधेरे में पड़ा हुआ है। जीवन उनका अनस्थ होड़ा है। इस प्रकार चारों और भरष्टाचार व्याप्त है। इसे दूर करने के लिए समाजवाजी तरीके से सरकार ऐसी नीतियां बनाएं। जो लोग कल्यानकाडी हों। और चुनाव में पैसा का महत्व घटे। भरष्टाचार की मूल में यही है कि लोग पैसे वाले लोग सरकार में पहुंच जाते हैं। जिसे से आम आदमी की समश्या का समधान होने में कठिनाई होती है। दल विहिन, लोकतंत्र और समयवाद में कैसा सम्बंद है। और समयवाद यह दोनों मालूम एक ही पड़ते हैं। लेकि समयवाद पहले लागू कर दिया जाए तो दल विहिन हो जाएगा। यह जब उर्दस्ति की बात होगी। समयवाद तब आएगा। जब समाज में पूर्ण विकास हो जाए। सभी लोगों को हर चीज की पूर्टी हो जाए। तो समयवाद आएगा। जब समयवाद आजाएगा तो सभों का उद्दस जन का ल्यान ही होगा। तो दल अपने आप अर्थ हीन हो जाएंगे। दल हीन लोगतंत्र सरवोदय विचार का मुख स्राजनितिक सिध्यानत है। गराम सभाओं के अधार पर दल विहीन परतिनितित तो अस्थापिद हो। दल विहीन लोगतंत्र तो मार्क्सवाद तथा लेनीन बात के मुल देशों में से हाए। मार्क्सवाद के अनुसार समाज जैसे यसे सामवात की और बढ़ता जाएगा। वैसे वैसे राजी एस्टेट का शय होता जाएगा। आन्थे में एक स्टेटलेस सोसाइटी कायम होगी। संघर समितियां वह है कि आमजन की समस्याओं से जूझती हुई ये समितियां सरकार के पास जनता की आवाज को पहुँचाएंगी, जनता की जो समिश्याएं हैं उनको उजागर करेंगी और सरकार उनसके अनुसार अपनी नितियों का निधारन करेंगी, समितियां सिर्फ अंदोलन ही नहीं करेंगी, बल्कि जन सरकार के बुद्धों पर जनता को एक राय करके उनसमिश्याओं को सरकार तक पहुँचाएंगी, इसलिए समितियों का रोल बहुत बड़ा होगा, अगर सही मायने में प्रजात अंत्र को लागू करना है तो ठीक है, त उमित करता हूँ कि आपको इस समझ में आया होगा, तो फिर इसमपूर्ण क्रांती है, पाठ का प्रशनुत्तर, प्रमुख प्रशनुत्तर इन्हीं प्रशनुत्तों में से आपको इग्जामिनेशन में आएंगे, इसी तरह से हम सभी पाठ का प्रशनुतर करने वाले हैं, आप एक एक कड़के देखते रहिए, और लगातार जब तक आपकी परिक्षा नहीं हो जाती है, तब तक इसी तरह से प्रशनुतर खुता रहेगा, छुटे हुए प्रशनों को खोज-खोज कर आपके लिए लाते रहेंगे, तो थैंक्यू, और भी भी नहीं है